मैनपुरी लोकसभा सीट से सपा को मिल रही बंपर बढ़त। अब डिंपल यादव के लिए प्रचार में कूदी उनकी बहन, जीत के लिए बहा रही जमकर पसीना। पहले डिंपल यादव, फिर अदिति यादव और अब सपा चीफ की साली ने संभाला मोर्चा। धूम धड़ाके के साथ प्रचार प्रसार का दौर जारी। एक तरफ डिंपल यादव तो दूसरी तरफ बीजेपी के जयवीर सिंह। बढ़त के मिले संकेत तो सपा का जोश हो गया दोगुना। देखिए कौन है डिंपल यादव की बहन और जीत के पूर्वानुमान पर क्या बोली। नेताजी की विरासत को बचाने के लिए मैनपुरी की पहली महिला सांसद बनी डिंपल यादव मिशन रिपीट के सपने को लेकर पसीना बहा रही हैं। हर सियासी एक्सपर्ट का दावा है कि इस सीट से सपा के अलावा कोई और जीत ही नहीं सकता और जब जीत को लेकर इतने अहम संकेत मिल रहे हों तो फिर जीत को ऐतिहासिक बनाने की जिम्मेदारी कंधों पर आ ही जाती है और इतिहास डिंपल यादव लिखें और फिर से जीत मिले, इसके लिए मैदान में उनकी बहन ने भी मोर्चा संभाल लिया है और डिंपल यादव के चुनाव प्रचार के लिए उनकी बहन भी मैनपुरी पहुंच चुकी हैं। डिंपल यादव तो पहले से ही सपा के तमाम नेताओं के साथ प्रचार में लगी थी और साथ ही उनकी बेटी अदिति यादव भी मां को जितवाने के लिए आवाम के बीच जाकर प्रचार करने के साथ ही स्थानीय मुद्दों पर बात करती हैं और लोगों से सपा को वोट देने की अपील करती हैं। लेकिन अब डिंपल यादव की बहन ने जब से मैदान में मोर्चा संभाला है तब से हलचल और तेज हो गई है। डिंपल यादव और उनकी बहन का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है जिसमें वो पार्टी की महिला नेताओं के साथ बहन जी का परिचय करवा रही हैं और बहन जी भी हाथ जोड़कर सबका अभिवादन करती दिखाई दे रही हैं। ये वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है और सपा की जीत के साथ ही डिंपल यादव के सांसद बनने का पूर्वानुमान लगाया जा रहा है। तमाम सियासी एक्सपर्ट का भी दावा है कि मैनपुरी सपा का गढ़ था और रहेगा, इस बार भी जीत सपा को ही मिलने वाली है। ऐसे में डिंपल यादव की बहन ने भी अपनी बहना की जीत को लेकर कहा कि वो बहुत मेहनती और ईमानदार महिला हैं, उनकी जीत को कोई टाल भी नहीं सकता। डिंपल यादव की बहन ने कहा कि डिंपल एक ऐसी लड़की हैं, उन्होंने जो चाहा उसको हासिल किया और परिवार के अलावा अपने पेशे में बराबर का तालमेल बिठाया है। डिंपल यादव उपचुनाव में जीत के बाद से लगातार मैनपुरी में सक्रिय रही हैं और हमेशा मैनपुरी में उन्होंने अपनी मौजूदगी दर्ज करवाई है। ऐसे में एक बार फिर डिंपल यादव के प्रचार प्रसार के साथ साथ अब उनकी सियासी परिपक्वता के भी चर्चे खूब हो रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि जो पिछली जीतों का आंकड़ा रहा है उससे कहीं ज्यादा बड़ी जीत इस बार डिंपल यादव हासिल करेंगी और एक ऐसा इतिहास लिखेंगी जो कभी कोई मिटा भी नहीं पाएगा। ब्यूरो रिपोर्ट, MEDIAHALCHAL.